हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से कि आप घर बैठे कैसे आप Bank Of Baroda का InterNetBanking चालू कर सकते हैं। सो, आ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ज़्यादा देरी न करते हुए आइए वीडियो को हम शुरू करते हैं। हमें जाना है गूगल पे और गूगल पे टाइप करना है बी ओ बी आई बैंकिंग और टाइप करके हमें उसको सर्च करना है। सर्च करने के बाद जो सबसे पहला लिंक आएगा ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो तो मैं क्लियर कर देता हूँ कि जो रिटेल यूज़र है वो सेविंग अकाउंट के लिए है और जो कारपोरेट यूज़र है वो करंट अकाउंट के लिए है। तो हमारा सेविंग अकाउंट है तो हम क्या करेंगे, रिटेल वाले यूज़र पे हम क्लिक करेंगे। हम इससे अपना InterNetBanking Registration करेंगे क्योंकि हमारा सेविंग अकाउंट है। तो आगे जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को हमें मिलता है। तो हमें बाकी किसी चीज़ से मतलब नहीं है। हमें नीचे से जो तीसरा वाला ऑप्शन है online registration using debit card, हम डेबिट कार्ड के माध्यम से हम अपना InterNetBanking चालू करेंगे। तो चालू करने के लिए हमें यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमें यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। जो यहाँ पे हमें कैप्चा जो दिया हुआ है वो हमें यहाँ पे फिल करना है और फिल करने के बाद नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम कंटिन्यू करते हैं यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे हमारा डेबिट कार्ड का जो डिटेल्स है वो हमसे पूछा जाएगा। तो हम डेबिट कार्ड का सारा डिटेल्स हम यहाँ पे भरेंगे, कार्ड नंबर भरेंगे। फिर हम नीचे हम आएंगे तो यहाँ पे एक्सपायरी डेट भरेंगे और यहाँ पे एटीएम का जो डेबिट कार्ड का जो पिन है वो भरेंगे। और फिर जो बगल में हमारा कैप्चा दिया हुआ है ये वाला, ये हम यहाँ पे फिल करेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे जो वैलिडेट का ऑप्शन दिया हुआ है ये वाला, इस पे हम वैलिडेट करेंगे। तो हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला गया होगा, वो हम यहाँ पे फिल करेंगे। फिल करने के बाद नीचे कंटिन्यू करेंगे। तो कंटिन्यू करने के बाद हमें इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमारा यूज़र आईडी होगा जो आप हम हम यहाँ पे अपने मन पसंदीदा बना भी सकते हैं। तो हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। Then हम थोड़ा सा नीचे आएंगे गाइज और यहाँ पे ध्यान देने वाली एक चीज़ें हैं जो आप इसको बिल्कुल ही मिस मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे जब हम सेलेक्ट करेंगे ना टाइप ऑफ फैसिलिटी में, तो हमें देखने को मिल रहा है कि व्यू एंड ट्रांजैक्शन राइट और एक व्यू राइट ओनली। तो हमें क्या करना है कि हम अगर व्यू एंड ट्रांजैक्शन वाले पे क्लिक करते हैं तो हम अपने InterNetBanking का सारा इंफॉर्मेशन देख सकते हैं और देख भी सकते हैं और ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। और अगर हम केवल व्यू वाला करते हैं तो केवल देख सकते हैं और ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए हम व्यू एंड ट्रांजैक्शन राइट वाले दोनों वाले पे हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पे हम अपना साइनिंग पासवर्ड बनाएंगे और ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाएंगे। तो हमें यहाँ पे अपना पासवर्ड बनाना है कुछ इस तरह का, और यहाँ पे उसको रिफिल भी करना है और ट्रांजैक्शन को भी दोबारा से फिल कर लेना है यहाँ पे, और नीचे जो कंटिन्यू का ऑप्शन है उस पे हमें क्लिक करना है। सो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है user ID has been successful created and password are set. तो हमारा पासवर्ड और यूज़र आईडी दोनों सेट हो चुका है। तो हम क्या करेंगे कि नीचे जो यहाँ पे दिया हुआ है गो टू लॉगिन पेज, उस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। जो हमने यूज़र आईडी बनाया था वो हम यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद हम यहाँ पे लॉगिन वाले जो यहाँ पे ऑप्शन है उस पे हम क्लिक करेंगे। तो फिर हम यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। हमें जो पासवर्ड जो हमने बनाया हुआ है वो फिल करेंगे और नीचे ये कैप्चा जो दिया हुआ है वो वाला हम यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद हमें नीचे लॉगिन कर लेना है। सो लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। हमें यहाँ पे इनरोल नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पर्सनल मैसेज टाइप करना है सिक्योरिटी के लिए और फिर थोड़ा सा नीचे आना है आपको। थोड़ा सा नीचे आने के बाद गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपसे कम से कम पाँच क्वेश्चन इसमें से आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर आप भविष्य में कभी आप पासवर्ड रीसेट करते हो या फिर जो भी अगर आपके अकाउंट के सुरक्षा के लिए वो आपसे पूछ सकता है, तो फिर यहाँ से आप कम से कम पाँच क्वेश्चन सेलेक्ट करें और अधिक से अधिक आप पंद्रह भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल नीचे स्क्रॉल करने के बाद हमने जो पासवर्ड बनाया हुआ था signing password and transaction password, तो वो यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन पे यहाँ पे एग्जिस्टिंग ऑन पासवर्ड पे फिल करना है। फिर हमें यहाँ पे न्यू साइनिंग पासवर्ड यहाँ पे बनाना है कुछ इस तरह का और रिपीट करना है। यहाँ पे आपको फिर से दोबारा से यहाँ पे भरना है। फिर हम ट्रांजैक्शन पासवर्ड हम यहाँ पे भरेंगे। सब कुछ भरने के बाद हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद हमें यहाँ रजिस्टर वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। रजिस्टर करने के बाद हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है गाइस कि the password Is change successful और your request has been submitted successful. और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ जो नीचे लॉग आउट का जो ऑप्शन है उस पर हम लॉग आउट करेंगे। करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और फिर से आपको यहाँ पे अपना यूज़र आईडी डाल करके और आपको लॉगिन करना है, क्योंकि हम सारा प्रोसेस आपको गाइस बता सक रहे हैं। एक भी स्टेप आप मिस मत करिएगा, क्योंकि अगर एक भी स्टेप आप मिस करते हैं तो शायद आपको InterNetBanking में दिक्कत आ सकती है। तो कृपया इसको ध्यान से देखें और सारा स्टेप आप फॉलो करें। फिर से लॉगिन करने के बाद हमें यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर मांग रहा है एज ए सिक्योरिटी रीजन, तो हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को डालेंगे, फिर कंटिन्यू करेंगे। यहाँ से फिर दोबारा से ओटीपी भेजा जाएगा आपके नंबर पे और हम यहाँ पे ओटीपी को फिल करेंगे और देन हम कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद हमसे यहाँ पे पासवर्ड पूछा जाएगा, यूज़र नेम पूछा जाएगा और ये कैप्चा डाल करके हमें सक्सेसफुली यहाँ पे इस बार लॉगिन कर लेना है। तो हम डाल करके और हम यहाँ लॉगिन पे क्लिक करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपका सक्सेसफुली अकाउंट लॉगिन हो चुका है InterNetBanking और इसमें सारा चीज़ आप मैनेज कर सकते हो। तो I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो गाइज, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।